साथियों एक नया फर्मान आया है कि कावड यात्रा के रास्ते में जितने भी फल सब्जी बेचने वाली रहडियां हैं स्ट्रॉल्ज हैं या धाबे रेस्ट्रॉंज हैं ये खाने के धाबे हैं तमाम लोगों को अपना नाम बोर्ड पर लिखना होगा इसके पीछे की मंशा बड़ी स्पष्ट है आप समझ गए होंगे हिंदू कौन है मुसल्मान कौन है हो सकता है इसमें जाती भी हो मंशा में इनके मंशा में यह हो सकता है कि कहीं दलित तो नहीं है यह सब हो सकता है बिलकुल संभाव है लेकिन हमने इसका कल जब विरोध किया जाब आया हलाल लिखा होता है तब तो आपको व्यापती नहीं होती है बिल्कुल नहीं होतीड़ शुद्च शाकारी ही लिखा होता है तब भी हमने पूछ नहीं पूछते कि साath कि बॉटался को our पूर सब्सक्रब् Shakti मालकि क्या हिंदू है मुसलमान है जैन है सिक है क्या है अब आप इंटरनाशनल लेयर लैंज में करते हैं और को शर फूड जिंको खाना वो खा सकते हैं वो पूचते तो नहीं है न कि प्रपोस कर रहे हैं इसके पीछे मंशा है economic boycott of Muslims को normalize करना कैसे आर्थिक भहिशकार का सामान निकरन करना है मुसल्मानों का तो इस मंशा को तो हम काम्याब किसी के लिए नहीं होने देंगे वो हिंदू के लिए करें हो मुसल्मानों के लिए करें हो किसी के लिए भी करें हम नहीं होने देंगे अब meat exporters हैं बड़े बड़े चार पाज जो है अलकबीर कौन है मालिक सबरवाल अरेवियन exports कौन है मालिक कपूर एमके आर फ्रोजन कौन है मालिक मदन एबट पीमेल इंडस्ट्री मालिक कौन है बिंद्रा साहब है और एक homework भी दे दूं अल दुआ पता लगाएगा कि जब यह अल दुआ नाम की beef exporter कंपनी बनी थी तो इसके मालिक कौन थे यह homework में संग के विचारदारा वाले दोस्तों को दे रहा हों कि जिस तरह से अगर हिंदू मीट एक्सपोर्ट करता है तो रहती तो मीठी है ना या दालचावल बन जाती है ठीक उसी तरह से अगर कोई अलताफ या रशीद आम अमरूद बेच रहा है तो आम अमरूद ही रहेंगे वो गोश्ट नहीं बन जाएंगे तो य हमारी आपकी जो एक तहजीव है अब उस तहजीव में मुझे याद आता है अली गंज लखनव में वहां बड़ा मंगलवार के पीछे की जो कहानी है वो सुनकर बड़ा आनंद आता है दुरगा पुजा हो भगवान जगनात यात्रा हो सब में कैसे मिल जुलकर इस किस से खरीदेगा क्या कपड़े पहनेगा किस भाशा में बोलेगा इनको अपने घरों में घुसने से रोकिए अगर इनको अपने घरों में घुसने से रोकना है तो इस विचारधारों को अपने मोहले से दूर रखिए अपनी जीवन से दूर रखिए अपनी विरहान